तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों। आज मैं आपको बताने वाला हूँ samsung के मोबाइल में एक अंदर सेटिंग होती है, सेटिंग के अंदर एक सेटिंग होती है जिसका नाम है डेटा यूजेस। तो दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ Data Usage Setting होता क्या है और क्या-क्या इसके अंदर फीचर है और एक्चुअल में इसका यूज़ होता कैसे, तो उसके बारे में बताने वाला हूँ। दोस्तों नाम देख के आप समझ गए होंगे डेटा, तो ये डेटा से रिलेटेड है, इसमें मोबाइल डेटा से रिलेटेड है। इसके अंदर बहुत सारे फीचर्स दिए हुए हैं जो कि इनबिल्ट रहते हैं या बोल सकते हैं प्री इंस्टॉल्ड रहते हैं जो कि फीचर्स। तो एक एक फीचर्स को डिस्क्राइब करूंगा क्या ही होता है और कैसे उसका यूज़ होता है। तो दोस्तों तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम Sunny अरोड़ा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA tech में। तो दोस्तों इसके लिए आपको करना क्या होगा, अपने मोबाइल की जाना सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद आप यहाँ पर सबसे ऊपर आपको दिख रहा होगा कनेक्शन का ऑप्शन। कनेक्शन के अंदर जाने के बाद आप नीचे की तरफ आएंगे तो आपको यहाँ दिख रहा होगा मोबाइल नेटवर्क के नीचे डेटा यूजेस। तो आपको यहाँ जाना है डेटा यूजेस में। तो सबसे ऊपर आपको दिख रहा होगा कि आपने यहाँ पर देख रहे हैं जो मेरे पास दिख रहा है twenty one point thirteen G B आपने डेटा यूज़ करा है मोबाइल डाटा। और नीचे आपको दिख रहा होगा कब कब का ये टाइम का है। आपने देख रहे हैं ये एक फरवरी से अट्ठाईस फरवरी तक का बीच का दिखा रहा है। मतलब अगर आप देखा जाए तो आज उन्नीस फरवरी, तो उन्नीस फरवरी तक का बता रहा है कि आपने इतना डेटा को यूज़ कराया हुआ है अभी तक मंथ में। तो ये तो हो गया ऊपर आपको डिस्क्रिप्शन बता रहा है। उसके नीचे अगर आप देखेंगे यहाँ पर आपको बता रहा है डेटा सेवर का सबसे पहला ऑप्शन। तो यहाँ डेटा सेवर पे अगर आप यहाँ पर यूज़ कर लेंगे तो उन ऐप को आप डेटा यूज़ करने से बना मतलब उसको रोक रखेंगे। तो ये इसलिए होता है डेटा सेवर या डेटा का बचाने के लिए आप काम कर सकते हैं। इसके लिए दोस्तों मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बना रखी है एक इस ऑप्शन के और एक ultra data option, ultra data saver के लिए। आप चाहें तो वीडियो देख सकते हैं दोस्तों, उसमें पूरा डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है एक एक चीज़ का। मैं अभी बता देता हूँ, इसमें बस नॉर्मल ये होता है अगर आप डेटा सेवर को ऑन कर लेंगे तो वो उस ऐप का बैकग्राउंड में डेटा यूज़ होना बंद हो जाएगा, जिससे आपका डेटा बच जाएगा। तो ये इसलिए होता है। आपको सिंपली करना क्या होगा, यहाँ जाना डेटा सेवर में, आपको सिंपल इसको ऑन कर लेंगे। ऑन करने के बाद आपको उस ऐप को चूज़ कर लेना है जिसको आपने बैकग्राउंड में डेटा यूज़ करने से मना करना है, मतलब रोकना है। तो आप यहाँ से उसको सेलेक्ट कर सकते हो जिसका उसका डेटा बैकग्राउंड में यूज़ वो ऐप नहीं करेगी। तो ये इसलिए होता है। उसके बाद दोस्तों नीचे की तरफ आएंगे, आपको यहाँ दिख रहा है मोबाइल डेटा यूज़। ये सिम वन का है, तो ये सिम वन पे आप देख रहे हैं बस ओनली one thirty seven M B दिख रहा है क्योंकि मैं यूज़ नहीं करता। उसके बाद नीचे आपको बिलिंग साइकिल भी दिख रही है डेटा वार्निंग के लिए सिम वन के लिए। तो अगर आप सिम वन भी यूज़ करते हैं तो आप सिम वन का ऑप्शन करिएगा, मैं यूज़ सिम टू करता हूँ नेट के लिए, तो यहाँ पर सिम टू पे आ जाइए। आप सिम टू पे आएंगे, आप देख रहे हैं सबसे पहले आपको दिख रहा होगा मोबाइल डेटा ऑन का। तो यहाँ से भी आप मोबाइल डेटा को ऑन या ऑफ़ कर सकते हैं। अब मैंने यहाँ से मोबाइल डेटा को बंद करा तो ये ऑफ़ हो गया है। अब मैं चाहूँ यहाँ से ऑन करूँगा तो ये ऑन हो जाएगा। चाहे तो आप नोटिफिकेशन के थ्रू भी कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों नीचे ऑप्शन मिल रहा है मोबाइल डेटा ओनली ऐप। ये ऑप्शन बहुत ही काम का ऑप्शन है। अगर आप इस ऑप्शन को इनेबल करेंगे, इनेबल करने के बाद आपको यहाँ पर कोई सी भी ऐप को सिलेक्ट कर देना है। तो उससे होगा क्या, आप यहाँ पर देखेंगे यहाँ लिखा हुआ है the app you selected here will Will always use mobile data even when your phone is connected to WiFi. मतलब साफ साफ लिखा हुआ है, अगर आपने इस ऑप्शन को इनेबल करा हुआ है और किसी ऐप को आपने सेलेक्ट कर लिया है तो उस ऐप को, उस ऐप के लिए सिर्फ मोबाइल डेटा ही यूज़ होगा। मतलब अगर आपने वाईफाई को भी कनेक्ट कर रखा हुआ है तो वो ऐप आपके वाईफाई कनेक्ट से नहीं चलेगी, सिर्फ आपके मोबाइल डेटा से ही चलेगी वो ऐप। तो ये इसलिए होता है। अगर कभी कभार क्या होता है, अगर आपके पास वाईफाई नेटवर्क थोड़ा कमज़ोर रहता है बट आपको कोई कर, कोई आपकी कॉन कॉल या कोई आपका मीटिंग चल रही हो या कुछ गेम प्ले कर रहे हो या कुछ कुछ भी वीडियोस देख रहे हो तो आपका बार बार नेट ब्रेक होता है, तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। उससे होगा क्या, उस ऐप के लिए पर्टिकुलर आपका मोबाइल डेटा एक्सेस करता रहेगा और बाकी अदर चीज़ के लिए आपका वाईफाई नेटवर्क वर्क करेगा। तो ये इसलिए होता है। उसके नीचे आएंगे दोस्तों आप, एक मिनट, यहाँ पर गए डेटा यूजेस में, तो आप उसके नीचे देखेंगे आपको ऑप्शन मिल रहा है यहाँ पर mobile data usage का, मोबाइल data usage का। आप देखेंगे यहाँ पर जैसे मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पर पूरा बायोडाटा खुल जाएगा कि कहाँ का मैंने डेटा यूज़ करा है इस महीने, कितना कितना किस ऐप पे मैंने खर्चा करा है। तो आपको एक एक चीज़ यहाँ पर पूरी डिटेल मिल जाएगी। आप देख रहे हैं कि अभी तक जो कि वहाँ बाहर दिख रहा था अब यहाँ पर दिख रहा है। यहाँ पर अगर मैं क्लिक करूँगा तो वो बता देगा, पर्टिकुलर डे पे नहीं बता पाएगा। आप देखेंगे यहाँ पर सबसे ज़्यादा मैंने डेटा किस पे खर्च करा है, इंस्टाग्राम पे, गूगल क्रोम पे, एंड ये गूगल सब सब तो जितनी भी ऐप में मैंने डेटा खर्च करा है तो आप देखेंगे सारी ऐप्स का डिटेल आपको यहाँ पर मिल जाएगी। नीचे की तरफ आएंगे तो सबसे ऊपर मिलेगा सबसे ज़्यादा जिस ऐप में खर्चा करा है, तो आप देख रहे हैं यहाँ पर मिल रहा है। यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर एक से लेकर अट्ठाईस फरवरी मतलब करेंट मंथ का बता रहा है। अब यहाँ से मैं स्वैप करके उसको वन पॉइंट थ्री करूँगा, मतलब पिछले जनवरी में मैंने कितना डेटा यूज़ करा था और कहाँ कहाँ किस किस ऐप में करा। तो यहाँ पर आपको आप देख रहे हैं नवंबर तक का, मतलब आप चार महीने तक का पीछे का डेटा यहाँ पर ले सकते हैं। और यहाँ सेटिंग में जाएंगे तो आपको यहाँ पर बिलिंग साइकिल्स चेंज कर सकते हैं। जैसे वहाँ पर एक तारीख से दिखा रहा है तो आप चाहें तो किस तारीख से आपको देखना है तो ये तारीख आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। तो उस तारीख से अट्ठाईस दिन तक का वो वहाँ पर आपको दिखाने लग जाएगा। उसके बाद नीचे दिख रहा है आपको सेट डेटा वार्निंग, आप डेटा वार्निंग को इनेबल कर देंगे। आपने देखा होगा आप डेटा वार्निंग इनेबल कर देंगे तो आपको ऐसी डेटा वार्निंग आ जाएगी कि आपने दो जी बी से ज़्यादा यूज़ कर लिया, मतलब इक्कीस ज़्यादा यूज़ कर लिया, तो आप अपने मोबाइल को आप डेटा को चेक कर लीजिए। उसके नीचे मिल रहा है आपको सेट डेटा लिमिट वाला, ये ऑप्शन बहुत ही अच्छा है। अगर आपको इसको इनेबल कर देंगे तो जितनी भी आपने लिमिट सेट कर रखी है उसके बाद डेटा यूज़ होना बंद हो जाएगा। आप देख रहे हैं यहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट मैंने पाँच जी बी सेट कर दिया है, तो यहाँ पर उसने साफ साफ कह दिया resume your resuming resume using mobile data. अगर आपको मोबाइल डेटा यूज़ करना है तो आपको वहाँ पर लिमिट को इंक्रीज़ करना होगा या डेटा लिमिट को ऑफ करना होगा, तो आप मोबाइल डेटा यूज़ कर पाएंगे। अभी देखेंगे आप मोबाइल डेटा मेरा बंद हो गया है क्योंकि मैंने वहाँ लिमिट लगा के रखी है। अगर अब मैं मोबाइल लिमिट को बंद कर दूंगा तो आप देखेंगे मोबाइल डेटा ऑन हो जाएगा। तो ये इसलिए होता है। अगर आप चाहते हैं कि आपके पास महीने का पोस्टपेड है, अगर आप दस जी बी से ज़्यादा यूज़ नहीं करना चाहते तो आप लिमिट सेट कर सकते हैं, उसके बाद वो यूज़ नहीं होगा। ये इसलिए होता है।
उसके तरफ और बाहर की तरफ आएंगे तो ये बिलिंग साइकिल का जो मैंने आपको अंदर की तरफ बता दिया सेटिंग है, वही के वही पूरे ऑप्शन यहाँ पर मिलेंगे। उसके तरफ नीचे की तरफ आएंगे, आपको यहाँ पर पता लग जाएगा कि आपने wifi data usage में क्या क्या यूज़ करा, मतलब वाईफाई कनेक्ट करने के बाद आपने कितना डेटा यूज़ करा और कौन कौन सी ऐप्स यूज़ करा, जो कि मोबाइल डेटा में मिलता था सेम आपको यहाँ पर वो मिलने वाला है। उसके बाद दोस्तों नीचे की तरफ आएंगे, आपको ऑप्शन मिल रहा है अल्ट्रा डाटा सेविंग मोड। तो दोस्तों ये भी डाटा सेविंग मोड की तरह ही होता है, ये अल्ट्रा डेटा सेविंग मोड है। आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं दोस्तों, उन ऐप का बैकग्राउंड डाटा ऐप्स, जिन ऐप के लिए आप चाहते हैं कि वो बैकग्राउंड में डेटा यूज़ करें तो आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। और डेटा कंपैरिजन, उससे अलावा बहुत ज़्यादा सेटिंग्स रहती है इसमें अल्ट्रा डेटा सेविंग में। दोस्तों जैसा कि मैंने पता है, मैंने पहले ही आपको एक आई बटन में वीडियो दे रखी है, आप चाहें तो उस वीडियो में देख लीजिएगा। उसमें दोनों चीज़ों के बारे में मैंने बताया, डेटा सेवर और अल्ट्रा डेटा सेवर के बारे में बहुत ही अच्छे ब्रीफिंग से, आप चाहें तो वहाँ जाके उसको देख सकते हैं। दोस्तों ये थे पूरा डेटा यूजेस के पूरे फीचर जो कि मैंने बताया। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। और अभी अगर आप नए हैं मेरे चैनल पे, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और यहाँ साइड पर आपको सब्सक्राइब बटन भी मिल रहा होगा। तो thank you. तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आएगी। दोस्तों अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। और अगर आपको लगता है कि मेरी वीडियो में कुछ कमी है तो आप दोस्तों मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं, जिससे मुझे पता लगेगा कि मेरी वीडियो में कुछ कमी है तो मैं आगे जाके उसको ज़रूर सुधारने की कोशिश करूँगा। और अगर आप चाहें तो मुझसे कुछ कमेंट करके पूछना चाहते हैं तो मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपको ज़रूर रिप्लाई करूँगा। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिसका बटन आपको सब्सक्राइब का यहाँ पर दिख रहा होगा और नीचे आपको लिंक भी मिल जाएगा मेरे चैनल का। और आप चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।